Gehlot कह रहे हैं आला कमान के साथ में खड़े हुए हैं हम, और इन हम में Pilot और Gehlot दोनों आते हैं। रंधावा कह रहे हैं Pilot की पार्टी बनाने की जितनी खबरें चल रही हैं वो बकवास खबरें हैं, वो खबरें बेकार खबरें हैं। अब कुल मिलाकर राजस्थान में क्या पूरी तरह से मामले को थाम लिया है Congress ने, ये बड़ा सवाल है। राजस्थान में कुछ चुनौतियां भी सामने हैं। एक सौदेबाजी पर रिपोर्ट मैंने और वरिष्ठ पत्रकार सुमित अवस्थी जी ने आपके सामने रखी थी। सुमित जी एक बार फिर मेरे साथ जुड़ रहे हैं, आपका स्वागत है।
Thank you.
अब जानने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके से Congress एक नया इंप्रेशन दे रही है। इसके बहुत सारे पहलू हैं। देखिए बातचीत बहुत दिलचस्प होगी, आप हमारे साथ बने रहें। पहली बात तो ये कि अब Gehlot भी इंप्रेशन दे रहे हैं। Gehlot के लिए भी ये ज़रूरी है कि सरकार रिपीट हो। सरकार रिपीट करना है तो Pilot को साथ में रखना पड़ेगा। रंधावा की भूमिकाएं भी महत्वपूर्ण हैं, प्रभारी हैं, लिहाजा वो भी इन बातों को नकार रहे हैं। Pilot अपने पत्ते नहीं खोल रहे हैं। इसको कैसे देखते हैं कि एक धड़ा क्या आला कमान के साथ आ गया, दूसरा धड़ा किसी चीज़ का इंतजार कर रहा है?
देखिए, हम लोग जब परसों बात की थी प्रवीण, तब भी इस बारे में चर्चा की थी। Sachin Pilot को कुछ ना कुछ तो देना पड़ेगा। Sachin Pilot अब पब्लिक डोमेन में आ चुके हैं, खुलकर एक तरीके से उन्होंने अपने मुख्यमंत्री के खिलाफ, Ashok Gehlot के खिलाफ बगावत कर दी और कई दिनों से करते आ रहे थे। इस बार तो उनका जैसे मोर्चे पर बैठ जाना, उनका अपना पदयात्रा निकालना, ये तमाम चीज़ें इशारा कर रहा था कि Sachin Pilot को कुछ चाहिए है, उनको केवल आश्वासन से काम नहीं चलेगा। तो अब जब राहुल गांधी लौटेंगे विदेश से, मैंने सुना कि प्रियंका लौट रही हैं परसों नरसों में, राहुल गांधी अगले हफ्ते लौट रहे हैं, तो वो ये एश्योरेंस चाहते हैं कि उनको पार्टी क्या देने वाली है। मैंने आपको दो तीन चीज़ें पिछली बार बताई थी, आज मैंने कुछ नई चीज़ें भी सुनी हैं जो Sachin Pilot को समझाने के लिए आला कमान दे सकता है। क्योंकि मैंने उस, उस दिन भी कहा, मैं फिर कह रहा हूँ, जहाँ तक मेरी जानकारी, सचिन का पहला मन ये नहीं है कि वो पार्टी से टूटे, वो ये चाहते हैं कि पार्टी के भीतर रह के उनको मना लिया जाए, उनको चीज़ें होती ना, वो शादी में फूफा रूस जाते हैं, वो वाली स्थिति है कि मैं गुस्सा हूँ, मुझे कोई खाने का पूछो आके, सबसे पहले मैं खाना खाऊंगा, सम्मान दो मुझे, सबसे आगे मुझे बिठाओ।
हम्म, हाँ हाँ, सम्मान सम्मान, हम्म
तो वो रूसने वाली स्थिति है, रूठने वाली स्थिति है Sachin Pilot की अब की तारीख में, क्योंकि उनको लगता है कि अगर वो बाहर इस वक्त में गए तो ऐसा ना हो कि कहीं के ना बचे, तो वो एक डर भी है।
हम्म
प्लस उनके साथ के जो विधायक थे बीस इक्कीस उन्नीस उन्नीस जो, जो आए थे, उनमें से कुछ लोगों आप इतने दिनों में Ashok Gehlot ने मैनेज कर लिए हैं, जो Ashok Gehlot की तरफ चले गए, चाहे वो दाम से दाम से पैसे से, चुनाव लड़ने के तरीके से।
जी।
तो सचिन के पास वो स्ट्रेंथ भी जो बताते हैं अंदर खाने में, वो स्ट्रेंथ नहीं बची है। ऐसा ना हो कि वो निकले नाराज़ होके तो पता लगा कि पांच ही विधायक पीछे खड़े हैं, क्योंकि पिछली बार हमने प्रोटेस्ट में देखा था चार पांच ही विधायक थे जब वो बैठे थे पदयात्रा के पहले। तो सचिन की दिक्कत ये है कि उनको घर के अंदर ही रुकना है, अपनी कुछ बातें मनवाते हुए रुकना है। एक फार्मूला जो Congress के सी डब्ल्यू सी के वरिष्ठ सदस्य के साथ चर्चा कर रहा था मैं, जो सी डब्ल्यू सी आउटगोइंग है, क्योंकि वहाँ भी सी डब्ल्यू सी का गठन होना है, उनका ये कहना है कि ये बातचीत चल रही है, अगर सचिन को, और सचिन को एश्योरेंस राहुल गांधी के मुंह से चाहिए, सच वो खड़गे साहब से नहीं मानने वाले हैं, इसीलिए राहुल गांधी का वेट हो रहा है।
हम्म हम्म
और वो एश्योरेंस ये है कि आपको हम कर्नाटक से चार पाँच राज्यसभा सीटें अभी सितंबर अक्टूबर में आ रही हैं, आपको हम राज्यसभा निकालते हैं, दिल्ली ले आते हैं, आप दिल्ली की राजनीति में आइए, वहाँ पर आप प्रदेश अध्यक्ष बनिए, आप राजस्थान के प्रदेश अध्यक्ष रहिए और यहाँ पे आप एमपी बन जाइए राज्यसभा के। अगर आपको ये सौदा मंजूर नहीं है तो उसके अंदर एक ट्वीक भी है, और वो ये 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 शगुफेबाजी है, ये मैं किसी नेता से सुनी हुई बात कह रहा हूँ, मुझे नहीं पता उस नेता को कितना पता है, हो सकता है कि उस नेता की अपने मन की बात हो। दूसरा उसमें फॉर्मूला ये है कि आप राज्यसभा में आइए, सांसद बनिए और राज्यसभा के नेता बन जाइए, क्योंकि मल्लिकार्जुन खड़गे साहब अध्यक्ष बन चुके हैं, अभी वो अध्यक्ष, उनको वहाँ से इस्तीफा देना है।
जी जी,
तो एक यंग नेता जिसकी उम्र अभी 40-45 साल भी नहीं है, वो राज्यसभा का नेता बन जाए और जिसके अंदर में फिर चिदम्बरम और आ, बड़ा कद हो जाएगा, तो आप उनके बराबरी पे खड़े हो गए, Ashok Gehlot से आप कम नहीं रहे।
बड़ा कद हो जाएगा।
और जब 24 का चुनाव आएगा, उस वो पूरा का पूरा चुनाव 24 तक Ashok Gehlot के नेतृत्व में रहा जाए, राजस्थान में जो सीटें लोकसभा में जीत के आती हैं नहीं आती हैं, अगर Ashok Gehlot ने वो सीटें कम लेकर आए, 25 सीटें वहाँ पर हैं, अगर Congress पार्टी का परफॉर्मेंस वो लोकसभा में नहीं सुधार पाए अपने राज्य में, तब हम आपको शिफ्ट कर देंगे और उनको हम यहाँ ले आएंगे। ये एक इस पर भी चर्चा चल रही है।
जी, एक और महत्वपूर्ण बात देखिए, ये बहुत दिलचस्प एनालिसिस है जो अब आपके सामने रखने जा रहे हैं। दरअसल मैं और सुमित जी जब बात कर रहे थे तो उन्होंने एक बहुत ही डिफरेंट पहलू बताया कि BJP भी चाहती है कि Pilot Congress में बने रहें। अब ये सुनकर कोई भी चौंक जाएगा, इसका क्या आधार है और क्या इस पर आपकी एनालिसिस कहती है कि BJP का फायदा इसी में है कि Congress के साथ रहें Pilot?
देखिए, राजस्थान का इतिहास है प्रवीण, इस, इस सवाल का जवाब थोड़ा सा इतिहास में जाके देना चाहता हूँ। वो ये कि राजस्थान में हर पाँच साल में सरकारें बदलती हैं, BJP Congress, Congress BJP, यही वहाँ चलता है, ऐसे ही अमूमन चलता रहा है। और आज की परिस्थिति में आज की परिस्थिति में जो मैं देख पा रहा हूँ वहाँ की राजस्थान की स्थिति, अगर कोई तीसरा धड़ा खड़ा हो जाता है, फॉर एग्जांपल आम आदमी पार्टी जैसी बात चल रही है कि वो चुनाव लड़ेगी वहाँ पे ज़्यादातर सीटों पे, Sachin Pilot भी उदाहरण के लिए कुछ मान लें कि वो अलग हो जाते हैं, वो अपनी एक अलग पार्टी बना लेते हाँ, ये सब मिलकर एक धड़ा बना लेते हैं।
जी, हनुमान बेनीवाल या बाकी लोगों के साथ मिलकर कुछ बने। हम्म,
तो ऐसे में क्या होगा, जो एंटी इनकम्बेंसी होती है, जो जिस वजह से BJP अगर है तो एंटी इनकम्बेंसी का फायदा Congress को मिलता है, Congress है तो एंटी इनकम्बेंसी का फायदा भाजपा को मिलता है, और पूरी की पूरी सरकार बदल जाती है। तो वो एंटी इनकम्बेंसी का जो वोट होता है वो अगर इस इन सो कॉल्ड छोटे छोटे नाराज धड़ों के बीच के साथ बढ़ गया भाजपा का, जो अभी एकमुश्त भाजपा के पास जा सकता है, वो अगर बढ़ गया सचिन के बीच में, आम आदमी पार्टी के बीच में, ओवैसी साहब भी लड़ने की तैयारी कर रहे हैं कुछ सीटों पर, तो ऐसे में नुकसान ज़्यादा भाजपा का होगा। ऐसे में Congress का नुकसान जो होगा सो होगा, पर भाजपा जो सरकार बनाने की नौबत में है, जिसको लगता है कि पाँच साल में चीज़ें रिवाज है, रिपीट होता है,
Gehlot से नाराज लोग Pilot के साथ चले जाएंगे, अल्टीमेटली बाद में स्टेक उनके पास में आ जाएगा और सरकार बनाने की चाबी उनके पास में आ जाएगी, तो इससे बचना चाहती है BJP.
बिल्कुल ये इससे बचना चाहते हैं। प्लस इस बात को लेकर BJP के नेतृत्व के अंदर शंका है कि Sachin Pilot खुलकर हमारे साथ आ गए हैं। सच अभी भी उनके मन में ये बात है कि Sachin Pilot जो है, जैसे ज्योतिरादित्य सिंधिया था कि उन्होंने मन बना लिया था कि अब तो हमको छोड़ देना है इनको, और वो BJP में आ गए। Sachin Pilot, जैसे कि मैंने कहा अपने पहले जवाब में, कि उनके मन में आज भी है कि वो Congress के भीतर ही रहें, Congress के भीतर ही उनको सब कुछ मिल जाए, वो अंदर से भाजपा ही नहीं बन पाए हैं। तो BJP की लीडरशिप इस बात को जान रही है कि जो नेता अंदर से भाजपा ही नहीं बन पाया है वो कल हमारे साथ मान लीजिए अलग फ्रैक्शन बनाता है तो वो क्या हमारे साथ जुड़ना चाहेगा कि नहीं जुड़ना चाहेगा।
जी, अब इसमें एक और दिलचस्प पहलू है, सिंधिया से हमेशा कंपेयर किया जाता है। सिंधिया तो आ भी गए, भाजपाई भी बन गए, दिल से भी बन गए हैं, काफ़ी बयान भी देते हैं वो, Congress के खिलाफ भी उन्होंने बहुत सारे बयान दिए। इन सारी चीज़ों के बीच में सुमित जी सबसे अहम सवाल ये खड़ा होता है कि क्या Pilot का भी बहुत बड़ा नुकसान है Congress से टूट कर जाने में, और आपने जैसा कहा वो दिल से नहीं चाहते हैं। Pilot के सामने ऐसे कौन-कौन से उदाहरण हैं या Pilot की ऐसी कौन सी मजबूरियां हैं कि वो उनका ठोर ठिकाना Congress के अलावा कुछ और हो ही नहीं सकता?
नहीं, ऐसा नहीं कुछ नहीं। जैसे मैंने कहा ना कि उनकी Sachin Pilot का एक तो फैमिली पूरी कांग्रेसी रही, पिताजी, माता, पापा राजेश Pilot, माँ रमा Pilot, उनकी जो पत्नी है वो फारूक अब्दुल्ला साहब की बेटी हैं सारा, तो ये पूरा का पूरा परिवार जो रहा वो कांग्रेसी विचारधारा वाला रहा है। ऐसा नहीं कि कभी भाजपा के साथ इनका संपर्क रहा। ज्योतिरादित्य सिंधिया के साथ उल्टा था, उनकी नानी, दादी, बादी सब केवल पिताजी को छोड़ दिया जाए।
हम्म। बुआ दादी सब। हम्म।
इनफैक्ट पिताजी भी शुरू के दिनों में कहते हैं आरएसएस में रहे हैं, तो वो उनका उनका इतिहास वो रहा, उनके फैमिली में उस तरह की चीज़ें रही हैं जहाँ वो BJP के साथ, संघ के साथ कनेक्ट हो सकते थे।
हम्म।
Sachin Pilot के अंदर वो चीज़ नहीं कि वो कनेक्ट हो सकते हैं। और अगर सचिन को जाना होता ना प्रवीण, तो अब तक चले गया होता। सचिन ने इतने दिनों में इतनी बदनामी झेल ली है, हम ही जैसे लोग कहने लगे हैं आपस में बातचीत जब करते हैं, क्या सचिन की जल्दी किस बात की है, उसकी पास तो उम्र पड़ी है, अभी तो चालीस साल का भी नहीं हुआ है। Gehlot साहब पाँच साल ले लेंगे, अगले बार देख लेना चुनाव यार तुम।
Gehlot भी यही कहते हैं, जल्दीबाजी क्यों, धैर्य रखो, धैर्य रखो।
<laughs> पर पर सचिन ने चुनाव जितवाया था। सचिन प्रदेश अध्यक्ष थे, सचिन के नेतृत्व में लड़ा गया। सचिन के प्रदेश अध्यक्ष रहते हुए Congress ने 26 में से 25 लोकसभा सीटें जीती थी, ये भी हमको नहीं भूलना चाहिए। उस वक्त जो जो चुनाव हुआ था 2000 आई थिंक 9 वाला, if I am not wrong, है ना, ऐसे कुछ था।
जी,
ज़्यादातर सीटें जीती थी, संख्या पे नहीं जाते, उसको मैं करेक्ट कर लेता हूँ। लेकिन मेरा कुल मिलाकर कहना कि सचिन के अंदर आज भी भाजपा नहीं है, सचिन अंदर से कांग्रेसी है, सचिन कांग्रेसी रहना चाहते हैं, इसीलिए वो इंतजार कर रहे हैं, इसीलिए वो पाँच घंटे बैठे रहे। वरना कल जो रैली, परसों रैली करने वाले हैं ग्यारह तारीख को, हो सकता है कि डराएं धमकाएं, हम लोग फिर चर्चा करें कि सचिन का रुख बदल गया, सचिन तो नाराज़ हैं, सचिन पार्टी तोड़ सकते हैं। पर मेरा जहां तक मानना है सचिन अभी इंतजार करना चाहेंगे।
क्या स्ट्रैटेजी ऐसी चल रही है कि एंटी एंटी इनकम्बेंसी को अगर दूर करना है तो Sachin Pilot जो है एक दूसरा मोर्चा संभाल कर रखे हों, पार्टी की तरफ से भी खुली, क्योंकि पार्टी आला कमान के साथ भी दिखते हैं और पार्टी आला कमान जो कहता है कि चुप रहो उसके विरुद्ध भी दिखते हैं, तो ऐसा लगता है बहुत सोची समझी रण
बिल्कुल अच्छी, बहुत अच्छा सवाल है प्रवीण। ये जो बात हम लोग कर रहे थे अभी कि मान लीजिए Ashok Gehlot की सरकार से नाराज़गी है, इनका धड़ा अलग चुनाव लड़ता है, तो नाराज़ हुए लोग इनको वोट कर दें, तो जो बात BJP के पास जानी थी वो ना जाके इनके पास आ जाती है और फिर दोनों मिलकर एक हो जाते हैं, काउंटर कर, काउंटर एंटी एंटी इनकम्बेंसी।
एंटी इनकम्बेंसी को काउंटर करने के लिए।
और बाद में जब सरकार बनने की नौबत आती है, मान लीजिए त्रिशंकु विधानसभा है, तो फिर Congress में आ गए।
हम्म हम्म।
तो ये ये भी स्ट्रेटजी हो सकती है, ये भी एक स्ट्रेटजी का हिस्सा हो सकता है। जिसे स्वदेशी जागरण मंच, अगर मैं याद दिलाऊं, वाजपेयी जी के ज़माने में इतने प्रोटेस्ट करता था, एनडीए के ज़माने में इतने प्रोटेस्ट करता था वाजपेयी जी के खिलाफ, ब्रजेश मिश्रा के खिलाफ, लगता था कि लेफ्ट कहाँ चला गया, Congress कहाँ चली गई।
और उसने वो अपोजिशन का स्पेस ही खा लिया था। तो वो जो अपोजिशन का स्पेस है जो अभी वसुंधरा के पास है, गजेंद्र के पास, इन नेताओं के पास होना चाहिए, सचिन कहीं उसी के अंदर सेंधमारी ना कर दे।
BJP खेमे में चुनाव के चार पांच महीने रहने से पहले इस तरह की खामोशी या ऐसा माना जाए कि कोई चेहरे तक नहीं पहुंच पाना, ये कितनी चिंता बढ़ा सकता है BJP की, और ख़ासतौर पर तब जबकि एंटी इनकम्बेंसी उनके लिए और रिवाज जो रहा है, जो अभी तक का रिवाज रहा है राजस्थान का, उसका फ़ायदा ना उठा पाए, ऐसी कोई स्थिति आप देखते हैं?
देखिए, BJP की लीडरशिप को जो उन्होंने कर्नाटक में किया है, येदियुरप्पा को पहले लाए फिर हटाया, मुंबई को बनाया, वैसा ही कंफ्यूजन राजस्थान को लेकर भी है। वसुंधरा राजे आज भी बड़ी नेता है राजस्थान की, मेरे ख्याल से इतनी पॉपुलर हैं जो पूरी की पूरी 200 सीटों पर असर डालती हैं विधानसभा सीटों पर। ऐसे में उनको ये नहीं कह सकते कि आप एक खास इलाके के सीकर के आसपास की नेता हैं। गजेंद्र सिंह शेखावत को BJP की लीडरशिप ने प्रमोट करने की भरपूर कोशिश की कि वो पूरे प्रदेश के नेता बन जाएं। लड़ भी रहे हैं, मेहनत भी करते हैं, पुराने संघ के व्यक्ति हैं, पुराने कनेक्टेड व्यक्ति हैं, पर वसुंधरा के साथ जहां तुलना होती है तो एक कदम पीछे दिखाई देते हैं।
पीछे दिखाई देती
साथ राज्यवर्धन राठौर याद करिए, उनको लेकर आए थे, उनको खड़ा करने की कोशिश की, राज्यवर्धन राठौर बहुत ही पीछे छूट गया आज की लड़ाई में।
हाँ,
आ, कटारिया साहब थे, उनको ने राज्यपाल बनाकर बाहर भेज दिया, उनको साइडलाइन कर दिया गया जो वसुंधरा को चुनौती देते, जो दूसरे पॉपुलर बड़े नेता थे।
राज्यपाल बना के भेज दिया,
तो लीडरशिप का क्राइसिस कर्नाटक की तरह राजस्थान में भी BJP के पास है। इसीलिए BJP की लीडरशिप तीन चार दिनों से मंथन कर रही है कि जो राज्य हम जीत सकते हैं, उनके पास भी इंटरनल रिपोर्ट है कि तीन राज्य राज्य हैं, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान में सबसे अच्छे चांसेस है सरकार बनाने के, बशर्ते कि हम एक होके लड़ें।
उनमें राजस्थान में स्थिति थोड़ी मजबूत है।
पर एक होके कैसे लड़ें? वसुंधरा को नेता घोषित अगर नहीं करेंगे तो वसुंधरा बहुत डैमेज भी कर सकती हैं। वसुंधरा की जो उनकी पर्सनैलिटी को जानता है, वसुंधरा का रुतबा ऐसा है पार्टी के भीतर, हर संगठन में, हर व्यक्ति में, हर इलाके में, हर मोहल्ले में, हर सीट पे उनके लोग हैं। और अगर वो नुकसान पहुंचा देंगे, जैसा कि येदियुरप्पा साहब ने किया, अब जो खबरें निकल कर आ रही हैं, बी एल संतोष वर्सेस येदियुरप्पा जो चल रहा था कर्नाटक में, उसी का खामियाजा BJP ने उठाया। अगर वो वसुंधरा ने कर दिया तो।
आपको क्या लगता है Pilot जाने वाले हैं, रुकने वाले हैं, या आपको क्या लगता है Congress के कितने चांसेस हैं या BJP के लिए कैसा मौका है राजस्थान में? इस पर अपनी राय ज़रूर रखें। आपकी राय बहुत महत्वपूर्ण होती है और नई खबरों को बनाने के लिए, नई एनालिसिस को आपके सामने रखने में बहुत सहयोगी होती है।
अमर उजाला अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें अमर उजाला, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एचडी क्वालिटी में।